गुड इवनिंग फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल virtuous में। मैं Dhruv Dinkar, former S B I P O। आज आप लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट सेशन लाया हूँ regarding upcoming bank and insurance exams in 2021। आप में से काफ़ी लोगों की क्वेरीज थी कि सर 2021 में किन किन ऑर्गेनाइजेशन से क्या क्या नोटिफिकेशन रिलीज किए जाएंगे, किन किन पोस्ट के लिए किए जाएंगे, तो उस पर मैं अपना ओपिनियन आज आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। ये जो इन्फॉर्मेशन है, जो ऑलरेडी मेरे स्टूडेंट्स इन ऑर्गेनाइजेशंस में काम कर रहे हैं, जो मेरे पुराने जो कलीग्स रहे हैं, उनसे बात करके ये मैंने इन्फॉर्मेशन गैदर की है और इसी पे बेस पूरा सेशन रहेगा। ये मेरा ओपिनियन है, कोई ऑथेंटिक ऑर्गेनाइजेशंस की तरफ से कोई नोटिस नहीं है, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। अगर सेशन पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अब चलिए आज का सेशन स्टार्ट करें, उससे पहले आप लोगों का दो मिनट का समय मैं लूँगा। आ, हमारे जो पुराने स्पॉन्सर रहे हैं, प्रमोटर रहे हैं Unacademy, उनकी नई category M H T C T start की गई है। M H T C T exam के लिए स्टार्ट की गई है, जहां पर रैंकर्स बैच 21 दिसंबर से कल से स्टार्ट हो चुका है, जहां पर टॉप एजुकेटर्स रेस्पेक्टिव सब्जेक्ट्स के आप लोगों के लिए तैयारी करवा रहे हैं। डिटेल्ड तैयारी है, बेसिक टू एडवांस है, सारे टॉपिक्स आपके यहाँ पर कवर करवाए जा रहे हैं with live quizzes, daily quizzes, weekly mock test, detailed doubt clearing sessions, analysis. तो जो जो चीज़ें एक फाइनल प्रिपरेशन के लिए ज़रूरत रहती है वो सारे एलिमेंट्स आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे विद सिंगल Subscription. सारी इन्फॉर्मेशन नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगर आप में आपके कोई भी जानकार हैं, छोटे भाई या बहन जो भी MHTCET की तैयारी कर रहे हैं, उनको Unacademy के Subscription के बारे में ज़रूर बताइएगा। और जब भी अगर आप Subscription लें तो आप हमारा प्रोमो कोड VIRTUOUS यूज़ कर सकते हैं और सीधा सीधा 10% का डिस्काउंट आप लोगों को मिल जाएगा। 10% का सीधा डिस्काउंट रैंकर्स बैच है, जहां पर टॉप एजुकेटर्स आप लोगों की तैयारी करवा रहे हैं फ्रॉम बेसिक टू एडवांस, जिसमें सिंगल Subscription में टेस्ट भी इंक्लूडेड है, डाउट क्लियरिंग सेशंस भी इंक्लूडेड हैं, क्विजेस भी इंक्लूडेड हैं और थ्योरी क्लासेस तो हैं। तो एक जगह जहां पर पूरी कंप्लीट कंप्लीट प्रिपरेशन आप लोगों की करवाई जाएगी। तो डिस्क्रिप्शन में आपको सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। अगर आप हमारा Subscription यूज़ करेंगे तो 10% का डिस्काउंट इस पर आपको मिलेगा। तो चलिए आज के सेशन पे आ जाते हैं। आज का सेशन है upcoming bank and insurance exams में। तो let's start with bank exams. Bank exams के साथ स्टार्ट करते हैं कि 2021 में कौन-कौन से बैंक एग्जाम्स के नोटिफिकेशन हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो starting with the biggest one, IBPS। IBPS अपना कैलेंडर यूजुअली मिड जनवरी रिलीज करता है और इस साल भी यही एक्सपेक्टेड है कि मिड जनवरी मिड जैन में IBPS का कैलेंडर रिलीज किया जाएगा और कैलेंडर में आपको विद टेंटेटिव डेट्स सारी की सारी रिक्रूटमेंट्स बताई जाएगी। अब इसमें क्या-क्या आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं? सबसे पहले आरआरबीज की बात करें तो आरआरबी के लिए आपके पीओ की पोस्ट स्केल 1, Then office assistant that is clerk, इसके बाद स्केल 2 एंड स्केल 3 की भी नोटिफिकेशंस आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। देन आ जाते हैं पीओ पर, IBPS PO का रिक्रूटमेंट आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। सिमिलरली फॉर IBPS clerk, जो आपके रेस्पेक्टिव पब्लिक सेक्टर बैंक्स होते हैं, इनके लिए ये रिक्रूटमेंट रिलीज किया जाता है। तो ये तो आपके IBPS के अंडर के रिक्रूटमेंट्स हो गए। अब इसके अलावा SBI की अगर बात की जाए तो SBI के दोनों पोस्ट के लिए आप रिक्रूटमेंट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। पहला है प्रोबेशनरी ऑफिसर के लिए, देन आपके क्लर्क्स के लिए, जूनियर एसोसिएट्स के लिए। तो ये दोनों नोटिफिकेशन भी 2021 में आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अब इसके अलावा अगर हम RBI के बारे में बात करें तो, तो RBI के दो नोटिफिकेशन इस साल आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं, सॉरी आने वाले साल में 2021 में। ग्रेड बी का जो नोटिफिकेशन है वो ऑलरेडी डिलेड है, तो ग्रेड बी का नोटिफिकेशन आप सबसे पहले अर्ली इन दिस मंथ जनवरी में मोस्ट प्रोबेबली या फिर इस इस महीने दिसंबर के एंड तक आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। देन ग्रेड बी के बाद अभी जो RBI assistant की प्री ज्वाइनिंग फॉर्मेलिटीज चल रही है, अभी एलपीटी रहेगा, एलपीटी के बाद DV and medical test, then उनकी ज्वाइनिंग करवा दी जाएगी। उसके बाद आप 2021 में असिस्टेंट की वैकेंसीज भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं RBI assistant के लिए। तो आप जैसे कि देख सकते हैं बैंक इंडस्ट्री में, बैंकिंग सेक्टर में बहुत सारी नोटिफिकेशंस आप एक्सपेक्ट करेंगे, बहुत सारे नोटिफिकेशंस आपको देखने को मिलेंगे 2021 में। IBPS के लिए RRB PO clerk, IBPS PO, IBPS clerk. SBI के लिए बात करें तो SBI PO and SBI clerk, और RBI के लिए फाइनली बात की जाए तो RBI grade B and RBI assistant. अब बात कर लेते हैं हम इंश्योरेंस सेक्टर के बारे में। इंश्योरेंस सेक्टर में एक जो ऑलमोस्ट आप सर्टेनिटी के साथ में ये बात आपसे कह सकता हूँ कि LIC की तरफ से दो नोटिफिकेशन इस साल आपको देखने को मिल सकते हैं। सबसे पहला रहेगा आपका डब्ल्यू जर्नलिस्ट के लिए। अब मुझे पता है काफ़ी सारे ऐसे कैंडिडेट्स हैं जो डब्ल्यू स्पेशलिस्ट पोस्ट के लिए जो नोटिफिकेशन रिलीज किया गया था उसकी फर्दर आगे की प्रोसेस नहीं बढ़ाई गई है, तब से बहुत समय से ये पोस्टपोन है। आ, तो उसमें भी आप सर्टेन डेवलपमेंट्स देखने को मिल सकता है। बाकी डब्ल्यू जर्नलिस्ट पोस्ट के लिए नोटिफिकेशन रिलीज किया जाएगा और साथ ही साथ आप इस साल एक्सपेक्ट कर सकते हैं LIC assistant का भी नोटिफिकेशन। इस पे मुझे पता है बहुत सारे जो वेट लिस्ट के कैंडिडेट्स हैं वो इंतज़ार कर रहे हैं और एक्सपेक्टेड है कि यार कुछ ही समय में LIC वेट लिस्ट अपनी रिलीज कर देगी। ऑल्दो बहुत ज़्यादा समय हो चुका है, डिले बहुत बड़ा हो गया है, एक्सपेक्टेड था कि LIC wait list clear कर देगा, पर किसी कारणवश अभी तक वेट लिस्ट क्लियर नहीं की गई है। तो एक्सपेक्टेड है कि पहले LIC की वेट लिस्ट जो पैनल कैंडिडेट्स हैं उनको क्लियर किया जाएगा, देन LIC के 2021 में न्यू नोटिफिकेशन देखने को मिल सकता है। ठीक है, अब ये जो वेट लिस्ट के बारे में है, ये यूनियंस की अभी जो स्ट्राइक चल रही थी LIC के अंदर, वो स्ट्राइक अभी ख़त्म होगी क्योंकि LIC एग्री हुआ उनके कुछ टर्म्स में। उस पर भी एक जो सर्कुलर हमें मिला है हमारे कैंडिडेट से, उस पर सिंह सर शाम को आप लोगों के लिए वीडियो बनाएंगे कि क्या-क्या बातें वहाँ पर हुई। मेन जो बातें थी वो वेज रिवीजन पे था, जैसे कि बैंक में अभी इलेवंथ बाइपार्टाइट लगाना, उसी तरह से LIC में कुछ ही टाइम में आप वेज रिवीजन आपको देखने को मिलेगा, तो उस पर डिस्कशन हुआ, उसमें वेट लिस्ट के बारे में भी बात की गई थी, ठीक है। तो वो वीडियो मिस मत कीजिएगा, शाम को वो वीडियो रिलीज किया जाएगा। सिंह सर ने वो वीडियो बहुत अच्छे से आप लोगों के लिए तैयार किया है। तो ये रहेगा आपका इंश्योरेंस सेक्टर में, मोस्टली आपको LIC देखने को मिलेगी। अब काफ़ी स्टूडेंट्स के डाउट रहेंगे कि सर बाकी जो जनरल इंश्योरेंस कंपनीज है उनसे क्या नोटिफिकेशन हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। यार इनिशियली ईयर के स्टार्ट में, ईयर के स्टार्ट में जब तक कोविड की सिचुएशन नहीं थी, जब तक LIC के रिक्रूटमेंट चल रहे थे, इतना पेंडिंग वर्क नहीं हो रहा था, तब तक मुझे एक्सपेक्टेड था कि जनरल कोई ना कोई इंश्योरेंस कंपनी ज़रूर वैकेंसी निकालेगी, पर अब कोई क्लैरिटी देखने को नहीं मिल रही, किसी तरह का कोई डेवलपमेंट देखने को नहीं मिल रहा है। तो अगर आता है तो एक पॉजिटिव नोट होगा, पर अभी के लिए कुछ भी क्लियर नहीं है। इंश्योरेंस से मैं LIC के दो वैकेंसीज पे, दो पोस्ट पे मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ नोटिफिकेशन, और बैंक के तो बहुत सारी नोटिफिकेशंस आएंगी। तो जो जो नए स्टूडेंट्स हैं और जो पुराने भी हैं, जो आगे के लिए भी तैयारी कर रहे हैं, फर्दर कुछ रहते हैं जिनके टारगेट्स अलग रहते हैं, इवन जॉब के अंदर भी टारगेट करते हैं बड़ी पोस्ट के लिए तैयारी करने के लिए, तो उनके लिए अच्छी खबर है 2021 में। पर अभी अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो प्रिपरेशन पे फोकस रहिए, और आगे का जो टाइम है वो भी बहुत बहुत पॉजिटिव है। तो अननेसेसरी खुद पे ऐसा प्रेशर नहीं डालना कि 2021 में तो सर कुछ भी रहेगा नहीं, सीईटी आ जाएगा, कुछ नोटिफिकेशन नहीं रहेगा, वैकेंसी बिल्कुल नहीं रहेगी, ऐसा कुछ भी नहीं है। अच्छे से अभी के नोटिफिकेशंस पे फोकस कीजिए, जैसे sbi po प्री का कुछ समय में एग्जाम है, उसके लिए तैयारी कीजिए। उसके लिए आज से हम memory based paper discussion start कर रहे हैं, both for quant and reasoning. शाम को ये दोनों के दोनों सेशन कंडक्ट करवाए जा रहे हैं, तो जाके चेकआउट जरूर कीजिएगा। शेड्यूल आपको हमारे होम पेज पे मिल जाएगा, तो क्लास जरूर अटेंड कीजिएगा और अभी करंट नोटिफिकेशन पे फोकस रहिए, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, आज के सेशन में इतना ही। Now that's all for today session, take care.